डियर स्टूडेंट्स, एक और सेट ऑफ questions आज हम लोग करेंगे। इस बार हम लोगों ने टॉपिक चुना है वैदिक कल्चर। पिछले दो टॉपिक्स बौद्ध धर्म, जैन धर्म और इंडस वैली सिविलाइजेशन पे हम लोगों ने किया और आज ये हम लोग वैदिक कल्चर पे कर रहे हैं। अगर इस सेट में आप 25 प्लस करते हैं अगेन, तो हम कहेंगे कि आपकी तैयारी डेफिनेटली बहुत अच्छी है और आपको खुश होना चाहिए कि इस टॉपिक पर आपकी पकड़ है। लेकिन 20 प्लस वाले भी हम कहेंगे कि अच्छी तैयारी है इस टॉपिक पे, और जिनका 20 से कम है उनके लिए एक सीख होगा, चूँकि उन्हें यह समझना चाहिए कि 20 से कम अगर हुआ है तो आपने कुछ 10 प्लस क्वेश्चंस को गलत किया है। इसका मतलब है कि जो वो प्रश्न थे जो आपने गलत किए उसमें आपको तैयारी का पैटर्न इस ढंग से कर रखना चाहिए, करना चाहिए, यानी वो सेक्टर आपको इस तरह से करना है। तो ये एक सीख मिलती है। दूसरी बात, पिछला एपिसोड जो हम लोगों ने, जो इकतालीसवां एपिसोड था इंडस वैली सिविलाइजेशन पे, उस पे कुछ क्वेश्चंस पे लोगों ने ऑब्जेक्शन किया, उसका क्लेरिफिकेशन ज़रूरी है। एक प्रश्न था चीता को लेकर, चूँकि लूसेंट में दिया हुआ है कि योगी जो है, मोहनजोदड़ो में जो योगी का सील मिला है उसके चारों ओर जानवर में चीता है, बाघ नहीं है। तो ये आप कंफ्यूज ना हो, चीता बाघ दरअसल एक ही संदर्भ में यूज होता है, कहीं पर चीता हो सकता है, कहीं पर बाघ, दोनों चलेगा, तो आप इसमें कंफ्यूज नहीं हो। दूसरा प्रश्न बदख्शां को लेकर था, अगेन लूसेंट में मेसोपोटामिया दिया हुआ है, आप जान लें कि बदख्शां गूगल मैप कर लें, अफगानिस्तान में है, तो इसे भी आप कंफर्म कर लें। और तीसरी बात बोला गया था ये कि सिंधु सभ्यता में गाय कहां से आ गई, इस पर कुछ लोगों ने ऑब्जेक्शन किया कि सिंधु सभ्यता में गाय कहाँ थी, ये तो वैदिक कल्चर में थी। तो आप जान लें कि ओल्ड एनसीईआरटी के एलेवेंथ का जो एनसीईआरटी है उसमें पेज नंबर 63 को आप देख लें, उसमें बैल और गाय भी शब्द दिया हुआ है, तो इसलिए हमने डेलिबरेटली जानबूझकर इसे डाला, चूँकि हम भी ये पहले जानते थे कि गाय नहीं हो सकता है, तो इसे हमने डेलिबरेटली डाला डाला चूँकि हमने जब फिर से उसे देखा तो गाय शब्द वहाँ पर दिया हुआ है। आपको कम से कम नॉलेज होना चाहिए कि ये शब्द प्रयोग हुए हैं, तो इसे हम इनकार नहीं कर सकते, एनसीईआरटी में दिया हुआ है। अब इसकी व्याख्या आप अपने अपने ढंग से कर सकते हैं। चलिए आज के इस 30 questions के सेट को, जो एक शानदार सेट है, बनाते हैं, देखते हैं कि आपकी तैयारी का लेवल दरअसल क्या है। आज का पहला क्वेश्चन, वैदिक आर्यों की विजय का कारण घोड़े से चलने वाले रथ थे। उन्होंने ही पश्चिम एशिया और भारत में सबसे पहले, यानी वेस्ट एशिया और इंडिया में सबसे पहले रथ को लोकप्रिय बनाया। ये दोनों कथन क्या सही हैं या गलत हैं, आपको चुनकर यहां पर एबीसीडी आंसर करना है।
इंटरेस्टिंग है, स्टेटमेंट है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोनों सही है, इसमें दोनों स्टेटमेंट सही है, तो इसे आपको ध्यान में रखना चाहिए। दूसरी बात, पांचवा ऑप्शन अब हम आपको नहीं बता रहे हैं कि कितने क्वेश्चन फिफ्थ ऑप्शन के साथ आएंगे, तो इसे आपको खुद से डिसाइड करना है। आज का दूसरा क्वेश्चन, आर्य सभ्यता में सबसे प्रमुख नदी यानी मोस्ट पॉपुलर नदी कौन सी थी? इसको भी आपको ध्यान से बनाना चाहिए, आप हड़बड़ा करना मारें। तो इसका आंसर हो जाएगा सिंधु। सिंधु नदी सबसे पॉपुलर नदी थी, जबकि सरस्वती नदी सबसे पवित्र पायस रिवर थी। यह ध्यान रखेंगे। आज का तीसरा क्वेश्चन, वैदिक सभ्यता में अनुलोम विवाह, अनुलोम और प्रतिलोम और ऐसे कई सारे विवाह की प्रक्रियाएं थी, तो आपको बताना कि अनुलोम विवाह क्या था, किस तरह के जोड़े होते थे, ए बी सी डी या फिर ई। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, पुरुष उच्च वर्ण का यानी अपर कास्ट का और महिलाएं लोअर कास्ट की। तो यहां पर इस तरह का अनुलोम विवाह का देखने को मिलता है चर्चा। चौथा क्वेश्चन, यहां पर दिया हुआ है कि निम्नलिखित ग्रंथों का सही सुमेल करना है। आपको मैचिंग है, मैच करके बताना है कि कौन सा मैच सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, डी सही मैच है। ये आप अगर नहीं जान रहे हैं तो आज ही नोट कर लें, सारे वेदों के उनके पुरोहित कौन थे। पांचवा क्वेश्चन, निम्नलिखित किस ग्रंथ में वैदिक अनुष्ठान यानी रिचुअल्स, उसकी विधि और उसकी सामाजिक और धार्मिक व्याख्या मिलती है? कौन सा है जिसमें अनुष्ठान की विधियां हैं और व्याख्या भी किया गया है उसका? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, ब्राह्मण ग्रंथ। अरण्यक में तप और रहस्य है, ब्राह्मण में कर्मकांड है, उपनिषद में कर्म और ज्ञान की बातें हैं। स्मृति ग्रंथ दरअसल कानून ग्रंथ है। आज का छठा, उत्तर वैदिक काल में लोकप्रिय मृदभांड यानी पॉटरी यानी बर्तन किस तरह के थे? बहुत इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपको बताना कि किस तरह का प्रकार था, टाइप था। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, चारों ऑप्शन सही है। चारों प्रकार के बर्तन थे जिसमें पेंटेड ग्रेवेयर सबसे ज्यादा लोकप्रिय था। आज का सातवां क्वेश्चन, उत्तर वैदिक काल में किस संस्था का लोप हो गया, डिसअपियर हो गया, समाप्त हो गया, कोई चर्चा नहीं मिलती उत्तर वैदिक काल में? तो इसका आंसर हो जाएगा विदथ। सभा समिति और विदथ ये प्रमुख संस्थाएं थी। ऋग्वेद में बड़ा इनका प्रभाव था राजा को चुनने और उसके निर्णय लेने में, लेकिन उत्तर वैदिक काल में इनकी महत्ता समाप्त हो गई, चूंकि राजा शक्तिशाली हो गया, विदथ तो समाप्त ही हो गया, सभा और समिति की महत्ता कम हो गई। आज का आठवां क्वेश्चन, किस ग्रंथ में यह कहा गया है कि अश्वमेघ यज्ञ कराने वाले को चारों दिशाएं दे देनी है?
इंटरेस्टिंग है, यज्ञ का महत्व और पुरोहितों की महत्ता का इससे पता चलता है। तो आपको बताना है कि किसमें कहा गया कि सब कुछ दे देना है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, शतपथ ब्राह्मण। आप जान लें कि एक लाख से अधिक अश्वमेघ यज्ञ कराने वाले को, राजसूय यज्ञ कराने वाले को एक लाख से अधिक गायें दे दी जाती थीं। आज का नौवां क्वेश्चन, वैदिक ग्रंथ क्या कहलाए? वेरी सिंपल, यहां पर आपको चॉइस से देख के आंसर करना है। तो इसका आंसर हो जाएगा श्रुति। वैदिक लोग लिपि नहीं जानते थे, लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, वो सुनकर बातों को अपने जो है एक दूसरे को पास ऑन करते थे। तो ये श्रुति था, सुनने वाला, जिसका संकलन बाद में किया गया, वेद व्यास के द्वारा कंपाइल किया गया वैदिक ग्रंथों को। आज का दसवां क्वेश्चन, धनुर्वेद किसका उपवेद है? आपको बताना है कि सब टेक्स्ट है किसका। तो इसका आंसर हो जाएगा यजुर्वेद। देखिए चारों वेदों के उपवेद आपको बिल्कुल आज ही नोट कर लेने चाहिए अगर आप नहीं जान रहे हैं, क्योंकि आयुर्वेद ऋग्वेद का उपवेद है। आइए आज का ग्यारहवां क्वेश्चन देखते हैं। गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? बहुत इंपॉर्टेंट, गायत्री मंत्र जो सभी मंत्रों में सबसे प्रमुख मंत्र है। तो इसका आंसर हो जाएगा विश्वामित्र। वशिष्ठ और विश्वामित्र प्रमुख ऋषि थे। तो यहां पर ऋग्वेद के तीसरे मंडल में इसकी चर्चा मिलती है कि विश्वामित्र ने इस गायत्री मंत्र जो सवित्र देवता को समर्पित है। बारहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में सबसे प्राचीन दर्शन, फिलॉसफी ओल्डेस्ट कौन सा है? छठी शताब्दी ईस्वी में षड दर्शन, छह दर्शन आए। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, सांख्य दर्शन। कपिल ने सांख्य दर्शन को लोकप्रिय बनाया था। इसमें न्याय, वैशेषिक, योग सभी के जो प्रणेता हैं उन्हें आपको ध्यान में रखना चाहिए। तेरहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन युद्ध का देवता था, वॉर लॉर्ड था, वॉर गॉड था? तो इसका आंसर हो जाएगा इंद्रा। इंद्र वर्षा और युद्ध के देवता थे। आज का नेक्स्ट चौदहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित का सुमेल आपको करना है, मैच करके बताना है क्या सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ए इसमें सही मैच्ड है, आपको इसे आज ही नोट कर लेना चाहिए। पंद्रहवां क्वेश्चन, ऋग्वेद के किस मंडल में पहली बार, पहली बार फर्स्ट टाइम एवर चारों वर्णों का उल्लेख मिलता है? जान लें, बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चारों वर्ण का अब पता चलता है। तो इसका आंसर हो जाएगा दसवें मंडल। दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में यह कहा गया है कि किस तरह से मुख से ब्राह्मण, कंधे से क्षत्रिय, वैश्य जंघा से और शूद्र पैरों से आए। तो मतलब यह कि चारों वर्णों का उल्लेख यहां पे पता चलता है। सोलहवां क्वेश्चन, आरंभिक आर्यों का सबसे पहले युद्ध किससे हुआ? जबरदस्त क्वेश्चन, कंसेप्ट बेस्ड।
तो इसका आंसर हो जाएगा डी, दास और दस्युओं से। याद रखें आप, वैदिक ग्रंथों में दस्युओं को बड़ी घृणा भरी निगाहों से उनकी चर्चा की गई है। दास के बारे में कहा गया कि पूर्ववर्ती आर्य थे, जबकि दस्यु यहाँ के ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स थे, यानी आदिवासियों के संदर्भ में हम समझ सकते हैं इसे शायद। सत्रहवां क्वेश्चन है, एक हजार ईस्वी पूर्व के आसपास कहाँ लोहे का प्रयोग होने लगा? बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो यहाँ पर चॉइसेस हैं आपको उनसे ही चुनना है। लोहे का फिर बहुत व्यापक चर्चा है बाद में। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, गांधार क्षेत्र, यानी पश्चिमोत्तर भारत में गांधार, बाद में पंजाब और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में लोहे का बड़ा ही व्यापक प्रसार और उसका उत्खनन सामने आता है। आज का अठारहवां क्वेश्चन, वैदिक काल में किस शिल्पकार यानी आर्टिजन का स्थान ऊंचा था और उसे यज्ञोपवीत धारण करने का अधिकार मिला हुआ था? जनेऊ जैसा धागा वो धारण कर सकते थे जो ब्राह्मण धारण करते थे। तो ये कौन सा शिल्पकार था? तो इसका आंसर हो जाएगा रथकार, यानी कैरियट, जो चैरियट जो चलाता था वो, चूंकि ये रथकार ही आर्य लोग रथ पर चढ़कर ही युद्ध करते थे, विजय प्राप्त करते थे, ये इनकी बड़ी विशेषता थी, इसलिए इसकी रथकार की, रथ बनाने वाले की बड़ी महत्ता थी। आज का उन्नीसवां क्वेश्चन, किस वेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है? अगेन गुड क्वेश्चन। तो इसका आंसर हो जाएगा यजुर्वेद। सभा समिति और विदथ प्रमुख पॉलिटिकल संस्थाएं थी, तो इन्हें प्रजापति जो उत्तर वैदिक काल के सबसे बड़े देवता थे उनकी दो पुत्रियां कहा गया है। बीसवां क्वेश्चन, उत्तर वैदिक काल में पांचाल किस कबीले का सम्मिलित कंबाइंड फॉर्म था? कौन दो कबीले मिलकर पांचाल बन गए या पांचाल कहलाए? बीसवां क्वेश्चन ध्यान से आप करें। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, तुर्वश और तुर्कश और क्रीवी। आप जान लें कि पंचजन, अनुद्रहु, यदु, तुर्कश, क्रीवी और कुरु, ये सब अलग-अलग कबीले थे। बाद में उत्तर वैदिक काल में इनका मर्जर होने लगा, चूंकि ये विशाल रूप शक्तिशाली बन गए। इक्कीसवां क्वेश्चन, ऋग्वेद में किस अधिकारी का कोई उल्लेख नहीं मिलता? ध्यान से आप बनाएं। ऋग्वेद में, ऋग्वेद उत्तर वैदिक ग्रंथ नहीं है, ऋग्वेद में किस अधिकारी का उल्लेख नहीं मिलता? तो इसका आंसर हो जाएगा ई, पांचवां ऑप्शन, चूंकि दुर्ग तो उस समय था ही नहीं, चूंकि कबीलाई स्वरूप था, और न्यायाधीश का भी उल्लेख नहीं मिलता। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर वैदिक शासकों के नामों का सही मिलान करें, मैच करना है, ठीक से देख लें।
तो इसका आंसर हो जाएगा सी। दरअसल सभी दिशाओं के राजाओं को एक स्पेसिफिक नाम से पुकारा जाता था वैदिक ग्रंथों में। तो यहाँ पर आपको दरअसल पूर्व के का जो राजा होता था उसे सम्राट कहते थे, जबकि दक्षिण का राजा भोज कहलाता था। आज का तेईसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, मिसमैच्ड है, मिसमैच्ड। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। सभी नदियों का प्राचीन नाम आपको ध्यान में रखना चाहिए। विपाशा व्यास नदी के लिए है, झेलम यहां पर गलत है। आज का चौबीसवां क्वेश्चन, आर्यों द्वारा खोजी गई वह धातु जिसे वे कृष्ण अयस कहते हैं, कृष्ण अयस किसे कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, लोहा। आज का पच्चीसवां क्वेश्चन, ऋग्वैदिक काल में कौन सी सामाजिक व्यवस्था, सोशल जो सिस्टम था वो प्रचलन में था, यानी प्रैक्टिस में था? बहुत इंपॉर्टेंट और ध्यान से आंसर बनाने वाला। तो इसका आंसर हो जाएगा विधवा विवाह। बाल विवाह प्रचलन में नहीं था, बहु विवाह भी नहीं था, सती प्रथा भी नहीं था, ये सब उत्तर वैदिक काल में आए। ऋग्वैदिक काल में अंतर्जातीय विवाह, पुनर्विवाह और विधवा विवाह प्रचलित थे। आज का छब्बीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा वेद गद्य और पद्य दोनों में रचित है, यानी प्रोज और पोएट्री, यानी कविता के रूप में भी और कथा के रूप में भी? तो इसका आंसर हो जाएगा यजुर्वेद। इसे चंपू शैली भी कहते हैं, जो दोनों में रचित होता है। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्ताईसवां क्वेश्चन, किस विद्वान के अनुसार आर्यों का मूल स्थान तिब्बत था? इंपॉर्टेंट, इस तरह का स्टेटमेंट आता है इतिहासकारों का। तो इसका आंसर हो जाएगा दयानंद सरस्वती। बाल गंगाधर तिलक ने उत्तरी ध्रुव और मैक्स मूलर का सबसे लोकप्रिय है जो मध्य एशिया कहता है कि आर्य मध्य एशिया से आए, यानी ईरान से आए। तो ये हमें ध्यान में रखना चाहिए, ये स्टेटमेंट आप नोट कर लें। अट्ठाईसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित अनाजों का उनके मूल नाम के साथ सुमेल कीजिए, सुमेल की पहचान कीजिए, कौन इसमें असत्य सुमेल है, माने मिसमैच्ड है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, गेहूं। गेहूं को वृक नहीं बल्कि गोधूम कहा गया है, बाकी तीनों सही हैं। आज का उनतीसवां क्वेश्चन, किस ग्रंथ में याज्ञवल्क्य और गार्गी संवाद की चर्चा की गई है? बहुत इंपॉर्टेंट है याज्ञवल्क्य, बहुत बड़े ऋषि मुनि, गार्गी।
तो इसका आंसर हो जाएगा बी, बृहदारण्यक उपनिषद। दरअसल याज्ञवल्क्य खुद को बहुत बड़ा ज्ञानी मानते थे। ऐसे में राजा जनक के दरबार में जब संवाद चल रहा था तो याज्ञवल्क्य ने खुद को सबसे बड़ा ज्ञानी साबित करने का प्रयास किया। तब गार्गी उठी और उन्होंने कुछ याज्ञवल्क्य से प्रश्न किए, जैसे पानी सब में घुल जाता है, पानी में सब कुछ घुल जाता है, तो पानी किसमें घुल जाता है? याज्ञवल्क्य सोचने लगे और सोचकर उन्होंने कहा कि हवा में, वायु में। फिर गार्गी ने फिर से कहा कि फिर वायु किसमें घुल जाता है, विलीन हो जाता है। तो फिर सोच में पड़कर याज्ञवल्क्य ने अंततः कहा अंतरिक्ष में। और इस तरह से प्रश्नों का वाद विवाद चलता रहा। तो ये संवाद दरअसल बृहदारण्यक उपनिषद में वर्णित है और ये क्वेश्चंस के रूप में दिखाई देता है। थर्टी आखिरी तीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें से दो कथन दिए गए हैं, आप पढ़ लें और बताएँ कि इनमें से कौन सही या गलत है। उत्तर वैदिक काल में युद्ध का प्रमुख कारण गाय थी। उत्तर वैदिक काल में युद्ध का, ऋग्वैदिक काल में युद्ध का प्रमुख कारण गाय, जबकि उत्तर वैदिक काल में राज्य विजय था। क्या सही है, गलत है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोनों सही है। यहां पर दोनों सही है, बातें सही है, स्टेटमेंट करेक्ट है। तो इस तरह से आज का ये सेट यहीं पर रुकेगा। आपको बता दें कि अब से एक सप्ताह के तक वन वीक पूरा जो नेक्स्ट चलेगा वो current afeyars पे टॉपिक्स आएंगे। टॉपिक्स 10 टॉपिक्स तो एज यूजुअल चलेगा, लेकिन ये जो questions का सेट आएगा वो current पे आएगा पूरा वन वीक। तो आप current को देखें, समझें कि किस तरह से हम लोग प्रश्न करेंगे, अपनी तैयारियों को जांचें और यहीं पर मुझे इजाज़त दें। अपना ध्यान रखें, लगातार मेहनत अथक करते रहना है, इसलिए कि सफलता के लिए बिल्कुल टायरलेस लेबर की ज़रूरत है। अपना ध्यान रखें, टेक केयर।